Hello friends, all of you are welcome at the MCG academy Gwalior. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के लिए 27 जुलाई के CURRENT AFFAIRS लेकर के आया हूं। दोस्तों आज है आप लोगों का 27 जुलाई। 27 जुलाई के CURRENT AFFAIRS के शेड्यूल में आप लोगों के लिए क्या क्या अवेलेबल है मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा। पहला जो आप लोगों का क्विज का सेशन रहता है तो आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, आप लोगों के टेन क्विज के क्वेश्चन अवेलेबल हैं। साथ ही साथ मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा आप लोगों का जो न्यूज़पेपर के मुख्य हेडिंग रहते हैं तो आप लोग देख सकते हो, आप लोगों के न्यूज़पेपर की मुख्य हेडलाइंस भी आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं। आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को एक और बात बताना चाहूँगा। दोस्तों आप लोगों को इस चैनल पर आपके छोटे भाई बहनों के लिए एकेडमिक क्लासेस मीन्स आप लोगों के लिए six seven eight nine tenth eleven twelfth तक के सारे के सारे सब्जेक्ट आप लोगों को जल्द से जल्द इस चैनल पर उपलब्ध होने वाले हैं। साथ ही साथ एमपी पुलिस और एसआई के बैचेस भी जल्द से जल्द हमारे अनुभवी शिक्षकों द्वारा आप लोगों को उपलब्ध करवाए जाएंगे। इसी के साथ ही वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला जो आप लोगों का आज का क्वेश्चन का सेशन दिया गया है उसमें पहला जो क्वेश्चन है आप लोगों का दिया गया है, हाल ही में नई दिल्ली में जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स इसको हम कहते हैं, में भारत को निम्न में से कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो दिल्ली में जो वैश्विक नवाचार सूचकांक जो हुआ था अभी 2019 का, तो इसमें भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शन है आप लोगों को दसवां, बीसवां, बावनवा या पैंसठवां। तो इसमें option number A, option number C बावन आप लोगों का राइट आंसर होगा। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 की यदि बात करें तो इस वर्ष इसकी थीम क्या रही थी दोस्तों? इस वर्ष इसकी थीम रही थी creating healthy lives the future of medical innovation. तो ये आप लोगों से पूछा जा सकता है क्योंकि इसी प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा बनते हैं। जो डायरेक्ट क्वेश्चन थे मैंने आप लोगों को बता दिया, उसके बाद जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनते हैं तो क्या है वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 की theme? Creating healthy lives the food future of medical innovation. और बात करें यह कौन सा संस्करण था, तो ये था दोस्तों बारहवां संस्करण ये इसका था। सूचकांक में जो स्विट्जरलैंड है इसको पहला स्थान प्राप्त हुआ है, उसके अंतर्गत एक सौ उनतीस देशों को शामिल किया गया था। अस्सी से अधिक संकेतों के आधार पर देशों को रैंकिंग प्रदान की गई। ये इसका इस वर्ष का मुख्य थीम मैं आपको बता चुका हूँ और भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। एक बार फिर से इसको ध्यान रखना, theme creating healthy life the future of medical innovation. Okay, अगला जो क्वेश्चन आप लोगों का क्या है, सुप्रीम कोर्ट द्वारा हाल ही में दिए गए निर्देश के अनुसार देश के किसी भी जिले में कितने केस पॉक्सो एक्ट के तहत दर्ज होने पर वहां एक स्पेशल कोर्ट बनाया जाएगा। ऑप्शन है आप लोगों का सौ केस हो या दो सौ, तीन सौ, चार सौ। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सौ आप लोगों का राइट आंसर होगा। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को निर्देश दिए हैं कि जिस जिले में चाइल्ड रेप और पॉक्सो एक्ट के तहत सौ से अधिक केस यदि पेंडिंग में हो तो वहां जो है साठ दिन में स्पेशल पॉक्सो कोर्ट बनाए जाएं। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की बेंच ने कहा कि जांच प्रक्रिया तेजी से पूरी करने को हर जिले में फोरेंसिक लैब भी बनाई जाए। ये बहुत ही अच्छी बात है। यदि इस प्रकार के कदम उठने लगेंगे तो हमारे देश में जो बाल प्रकरण बढ़ रहे हैं, बाल रेप के जो कांड बढ़ रहे हैं, वो सभी पर जो है अनुबंध लग जाएंगे।
इसी के साथ अगला जो आप लोगों का क्वेश्चन है क्या है, हाल ही में फीफा द्वारा जारी विश्व रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम को निम्न में से कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो विश्व रैंकिंग टीम में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है ये आप लोगों से पूछा गया है। फुटबॉल फीफा जो है आप लोगों को पता है, फीफा विश्व कप भी होता है फुटबॉल का, इसे हम क्या फीफा, तो ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि फुटबॉल के विश्व कप को क्या कहते हैं, फीफा नाम से जानते हैं। ऑप्शन है आप लोगों का एक सौ पाँचवा स्थान, एक सौ ग्यारहवा, एक सौ तीनवा, एक सौ पच्चीसवा। तो इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मीन्स एक सौ तीनवा स्थान प्राप्त हुआ है। फीफा द्वारा जारी विश्व रैंकिंग में बेल्जियम सूची में शीर्ष स्थान पर, तो ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है पहला स्थान किसका है, बेल्जियम का। और दूसरा स्थान है हमारी ब्राजील, फिर फ्रांस, इंग्लैंड, उरुग्वे का नंबर आता है। और भारत को जिसमें जो है एक हज़ार दो सौ चौदहवां अंक प्राप्त हुए हैं और अब टीम एशियाई देशों में अठारहवें स्थान पर है। जो एशियाई देश हैं उनमें अठारहवें स्थान पर, यदि पूरे विश्व की बात करें तो एक सौ तीनवां स्थान इसको प्राप्त हुआ है। ईरान एशियाई देशों में शीर्ष स्थान पर है। तो ये भी आप लोगों से स्पेशली पूछा जा सकता है कि जो एशियाई टीम है इसमें भारत को कौन सा स्थान प्राप्त है, तो ये है दोस्तों अठारहवां। और फर्स्ट पर कौन है एशिया में, तो वो है ईरान। अगला आप लोगों का क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने सेना में बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल ज्वाइन किया और वे कश्मीर में पंद्रह दिन की ट्रेनिंग आरंभ कर रहे हैं? ऑप्शन है आप लोगों का Sachin Tendulkar, V V S Laxman, M S Dhoni और विराट कोहली। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को पता होना चाहिए, भारतीय कप्तान और जो भारतीय क्रिकेट कप्तान रह चुके हैं कौन, सेना में honorary lieutenant colonel Mahendra Singh Dhoni की पंद्रह दिन की आर्मी ट्रेनिंग कश्मीर में इकतीस जुलाई से शुरू होगी। धोनी पंद्रह अगस्त तक कश्मीर में रहेंगे और इस दौरान पेट्रोलिंग गार्ड और पोस्ट की ड्यूटी भी करेंगे। सूत्रों के मुताबिक धोनी को शुरू के तीन दिन बेसिक ट्रेनिंग दी जाएगी, जिसमें फौज के बारे में बताया जाएगा और फायरिंग सिखाई जाएगी। बहुत ही अच्छी बात है। अगला जो क्वेश्चन आप लोगों का क्या है, रक्षा मंत्री राजनाथ ने, तो ये भी आप लोगों के लिए पता होना चाहिए वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है, तो राजनाथ सिंह हमारे रक्षा मंत्री हैं। राजनाथ ने किस नाम से रक्षा उत्पादन विभाग के विभिन्न कार्यक्रमों की योजनाओं की प्रभावी जो जानकारी सहायक विभाग का डैशबोर्ड लॉन्च किया है? तो ऑप्शन आप लोगों का दिया गया है W W dot defence board dot com या D D Pradesh board dot com government dot in, इस प्रकार से आपको राव बोर्ड दिया गया है और दस बोर्ड और four defence dashboard for defence इस प्रकार से दिया गया है। तो इसमें आप लोगों को क्या राइट आंसर होने वाला option number B W W W dot D D Pradesh board dot government dot in आप लोगों का राइट आंसर होगा। रक्षा उत्पादन विभाग के विभिन्न कार्यक्रमों और योजनाओं की प्रभावी निगरानी के लिए रक्षा मंत्री ने एक डैशबोर्ड लॉन्च किया है और यह रक्षा विभाग में निवेश के साथ साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस परियोजनाओं जैसे विषयों पर भी जानकारी देगा। इसी के साथ ही अगला जो क्वेश्चन आप लोगों का क्या है, हाल ही में जारी ब्लूमबर्ग के न्यू इकोनॉमी की ग्लोबल सर्वे के अनुसार वर्ष 2035 तक भारत और किस देश विश्व में के तकनीकी नवाचार केंद्र के रूप में अमेरिका से आगे निकल जाएगा? तो ऑप्शन है आप लोगों का रूस, नेपाल, पाकिस्तान और चीन। तो इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, चीन। ऐसा बताया जा रहा है कि यह एक ऑनलाइन सर्वे है जिसमें ब्लूमबर्ग नामक कंपनी द्वारा आयोजित किया गया था। ब्लूमबर्ग द्वारा सर्वेक्षण 20 बाजारों के 2000 व्यावसायिक पेशेवरों के मध्य किया गया था। सर्वे में भाग लेने वाले उनतालीस प्रतिशत लोगों का मानना है कि चीन की राजधानी बीजिंग वर्ष 2035 तक तकनीकी के मामले में सबसे शीर्ष स्थान पर होगी। बिल्कुल हो सकता है ऐसा, क्योंकि आप लोगों को पता है कि बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं चीनिया भी वर्तमान में। अगला आप लोगों का है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी IAEA के किस महानिदेशक का बहत्तर साल की आयु में निधन हो गया? तो दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, क्वेश्चन तो आप लोगों को हम रेगुलर प्रोवाइड करवाते ही हैं, लेकिन आप लोगों को रेगुलर PDF फाइल भी डाउनलोड करना है, जो आप लोगों को आपकी वीडियो के दो से तीन घंटे बाद आप लोगों को या हाल ही में आप लोगों को उपलब्ध करवा देता हूँ। आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक उपलब्ध है, जिससे क्या है, आप जैसे मैं आज आपको वीडियो प्रोवाइड करवाने वाला हूँ तो नाइट में ही आपको उसके डिस्क्रिप्शन जो है आपको वो PDF फाइल है उपलब्ध हो जाएगी। तो इसमें ऑप्शन इससे आप लोगों को क्या है बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। आपकी करंट का कोई भी क्वेश्चन आप लोग डिफीट नहीं खाओगे। अभी भी एसएससी का जो एग्जाम था उसमें अभी पाँच से छः क्वेश्चन जो आए थे हमारी करंट अफेयर क्वेश्चन में से आप लोगों को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मिला हुआ था। ओके, आगे मैं आपको बताना चाहूँगा हाल ही में जो अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा परमाणु एजेंसी आई के किस महानिदेशक का बहत्तर साल की आयु में निधन हो गया है। ऑप्शन आप लोगों को दिया गया है युकिया अमानो और दिया गया है मोहम्मद अलवारदेई और हैंस विलिक्स और राहुल सचदेवा। तो इसमें option number A Yukiya Amano आप लोगों का राइट आंसर होगा। बात करें युकिया अमानो 2009 से संयुक्त राष्ट्र यूएन की एक परमाणु निगरानी एजेंसी के महानिदेशक थे और 2005 से ही अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी जिसे IAEA में जापान में प्रतिनिधित्व कर रहे थे। युकिया अमानो को बहत्तर साल में जापान के विदेश मंत्रालय में नियुक्त किया गया था। उन्होंने विदेश मंत्रालय के अधिकारी के तौर पर फ्रांस, अमेरिका और स्विट्जरलैंड समेत कई देशों में काम भी किया है। बहुत ही मीन्स अनुभवी व्यक्ति थे। बात करें एक शब्द में हम तो। अगला जो क्वेश्चन आप लोगों का क्या है दोस्तों, पढ़ते सभी हैं लेकिन आपको थोड़ा एक्स्ट्रा मेहनत करनी है, जिससे क्या है हम लोगों को पता लगता रहे कि मार्केटिंग वैल्यू क्या चल रही है पढ़ाई की। ओके, तो अगला आप लोगों का क्या दिया गया है, प्रत्येक वर्ष 26 जुलाई को मनाए जाने वाले कारगिल विजय दिवस की वर्षगांठ 2019 में कौन सी वर्षगांठ मनाई गई थी? ऑप्शन है आप लोगों का सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं और बीसवीं। तो आप लोगों को पता है ये दोस्तों बीसवीं वर्षगांठ थी। बात करें ये साल जो है 26 जुलाई के दिन मनाया जाता है और यह दिन कारगिल संघर्ष में शहीद हुए सैनिकों को पूरे देश में श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। साल 2019 को बीसवां कारगिल दिवस जो है मनाया जा रहा है। और बात करें इसकी तो क्या है कि कारगिल युद्ध 3 मई उन्नीस सौ निन्यानवे से शुरू हुआ था और यह जो है युद्ध करीब ढाई तीन महीने तक चला और 26 जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को समाप्त हुआ। इसी कारण छब्बीस जुलाई को ये दिवस जो है मनाया जाता है। अगला जो आप लोगों का क्या है, भारतीय वनस्पति शोधकर्ताओं ने किस राज्य में एक रक्त स्रावित वृक्ष की प्रजाति, जिसको हम क्या कहते हैं, ड्रैकेना कंबोडियाना, ड्रैकेना कंबोडियाना की खोज की है। तो ऑप्शन है आप लोगों का असम, तमिलनाडु, केरल और पंजाब। तो इसमें जो आप लोगों का राइट आंसर होगा क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए असम आप लोगों का राइट आंसर होगा। यह वृक्ष असम के पश्चिमी कार्बी आंगलोंग के डोंगा सरपो क्षेत्र में पाया जाता है। यह पौधे को ड्रोन की ट्री प्रजाति के रूप में वर्गीकृत करने में लगभग चार साल का समय लगा। बात करें इस पौधे से चमकदार लाल रंग का लेटेक्स स्रावित होता है, जिसका उपयोग प्राचीन काल से दवा, बर्निश और जो है कपड़ों की रंगाई में इसका उपयोग किया जाता आ रहा है। तो मीन्स ये हमारे उपयोग की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसी के साथ नेक्स्ट जो आप लोगों का क्वेश्चन है, हाल ही में जारी एटीपी टेनिस रैंकिंग में किस महिला खिलाड़ी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो ऑप्शन आप लोगों का दिया गया है एशले बार्टी और दिया गया है कोरोलिना प्लिस्कोवा और नाओमी ओसाका या शिमोन हालेप। तो इसमें आप लोगों का क्या राइट आंसर होने वाला है, option number A means Ashleigh Barty आप लोगों का राइट आंसर होगा। हाल ही में जो है एटीपी टेनिस की रैंकिंग जारी की गई, महिला खिलाड़ी जो है एशले बार्टी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। एशले बार्टी 1976 के बाद डब्ल्यूटीओ रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँचने वाली पहली ऑस्ट्रेलिया महिला टेनिस खिलाड़ी हैं। जापान के नाओमी ओसाका दूसरे स्थान पर, चेक रिपब्लिक की कैरोलिना जो प्लिस्कोवा जो है तीसरे स्थान पर रही हैं। इनको काफ़ी ख्याति प्राप्त है, बहुत ही फेमस है ऑलरेडी ही। ओके, इसी के साथ ही मैं आप लोगों को आज जो है आपका कुछ का सेशन समाप्त होता है। आगे मैं आप लोगों को ले आना चाहूँगा आप लोग न्यूज़पेपर की मुख्य हेडलाइंस की ओर। क्या दिया गया है, येदियुरप्पा ने चौथी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है, कहा उनतीस जुलाई को बहुमत साबित करूंगा। ऐसा उन्होंने कहा है कि उनतीस जुलाई को बहुमत साबित कर सकेंगे। येदियुरप्पा ने अकेले ही शपथ ली और सीएम समेत कुल चौंतीस में थर्टी फोर मंत्री बनाए जा सकते हैं, लेकिन इन पर अभी फैसला नहीं लिया गया, ऐसा उन्होंने कहा है। मुख्यमंत्री ने शपथ ग्रहण से पहले अपने नाम की स्पेलिंग में एक ही हटाकर मीन्स एक डी हटाकर शामिल किया। अब येदियुरप्पा की जगह येदियुरप्पा लिखा जाएगा, बिल्कुल डबल डी की जगह एक सिंगल डी लिखा जाएगा। बहुत ही अच्छी बात है, अपने नाम में ही परिवर्तन कर सकते हैं यदि हम इतने बड़े पद पर पहुंच जाएं तो। बात करें विवादित जो हमारे मोदी जी से है, तो मॉब लिंचिंग पर बुद्धिजीवियों, हस्तीजीवियों, हस्तियां जो थी उन्होंने सिर्फ डबल सरकार चुप, ऐसा कहा गया है कि तेईस जुलाई को उनचास हस्तियों ने मोदी को पत्र लिखकर कहा कि जय श्री राम हिंसा भड़काने वाला नारा बन गया है। पत्र लिखने वालों में इतिहासकार रामचंद्र गुहा, अभिनेत्री कोंकणा सेन और फिल्मकार श्याम बेनेगल, अनुराग कश्यप और मणि रत्नम शामिल थे। तीन दिन बाद शुक्रवार को 62 हस्तियों ने जवाब में खुला पत्र लिखा, कहा अब नक्सली आदिवासियों को निशाना बनाते हैं, तब आप चुप क्यों रहते हो, अब समझ नहीं आता। यह जवाबी पत्र लिखने वालों में कंगना रनौत और बात करें कि कंगना रनौत और संगीतकार प्रसून जोशी फिल्मकार जो रह चुके हैं और मधु भंडारकर अभिनेता विवेक ओबेरॉय इसमें शामिल हैं।
इसी के साथ अगला जो आप लोगों का दिया गया है, दुनिया का पहला अंडर वाटर मिलिट्री म्यूजियम सात दिन में बना। यहाँ उन्नीस तरह के सैन्य उपकरण यहाँ पर सम्मिलित किए गए हैं। बात करते हैं यहाँ पर समुद्री जीवों के बीच लाल सागर में 28 मीटर की गहराई तक ये म्यूजियम बना हुआ है। कहाँ बना हुआ है ये आप लोगों को क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो लाल सागर में ही बना हुआ है। ओके, युद्ध के टैंक, सैन्य एम्बुलेंस, हेलीकॉप्टर, युद्धक विमान, क्रेन और एंटी एयरक्राफ्ट इसमें रखे जाएंगे। इसी के साथ ही आप लोगों को अगली हेडलाइन पर ले जाना चाहूँगा, तो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि कारगिल जो हमारा विजय दिवस मनाया जाता है, ऑपरेशन को 20 साल पूरे हो चुके हैं। और कारगिल विजय दिवस भारत में प्रत्येक साल जो 26 जुलाई के दिन मनाया जाता है। यह दिन क्या है, कारगिल संघर्ष में शहीद हुए जो सैनिक थे उनको श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। सारा देश इस दिवस पर युद्ध में जान न्यौछावर करने वाले शहीदों को याद कर रहा है। बात करते हैं सबकी आंखों में सम्मान झलक रहा है। इसी के साथ ही आप लोगों को रक्षा मंत्री की श्रद्धांजलि दी। उन्होंने ऐसा कहा कि भारत बहादुरी जो लड़ते हुए भारत के सम्मान की रक्षा की, उनका प्रचंड साहस ही बलिदान प्रेरणा हमारे लिए सहायक है। बात करें कारगिल दिवस पर हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्या कहा, कहा कि सभी वीर सपूतों में मैं हृदय से नमन करता हूँ। यह दिवस हमारे सैनिकों साहस और शौर्य और समर्पित की याद दिलाता है। इस अवसर पर उनकी पराक्रमी योद्धाओं को मेरी नम्र श्रद्धांजलि, जिन्होंने देश की रक्षा में अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया। और इन्होंने जय हिंद लिखकर इस प्रकार से पोस्ट अपलोड की है, ट्वीट किया है। और कारगिल दिवस पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कारगिल विजय दिवस के अवसर पर कारगिल विजय दिवस हमारे कृतज्ञ राष्ट्र के लिए 1999 में कारगिल की चोटियों पर अपने सशस्त्र बलों की वीरता को याद करने का हम इस अवसर पर भारत की रक्षा करने वाले योद्धाओं को दो धैर्य का नमन करते हैं। इसी के साथ ही पूरा PDF फाइल अवेलेबल है, इसको आप आसानी से पढ़ सकते हो। कारगिल युद्ध के बारे में जरूर जानकारी देना चाहूँगा। तीन मई उन्नीस सौ निन्यानवे को शुरू हुआ था, यह युद्ध करीब ढाई महीने तक चला और छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को समाप्त हुआ। कारगिल विजय दिवस के दिन देश भर में सैनिक, पुलिस और आम लोग भी देशभक्ति के कार्यक्रमों का आयोजन करते हैं। इसमें जो लोग मरे हुए थे उनमें कैप्टन विक्रम बत्रा की बात करें तो उन्हें मरणोपरांत जो है लेफ्टिनेंट मनोज कुमार पांडे को मरणोपरांत और राइफल मैन कौन संजय कुमार जी को और ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव को भारत का सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। भारत की ओर से जारी बयान में कहा गया कि सेना में करीब पाँच सौ सत्ताईस जवान शहीद हुए थे और लगभग तेरह एक हज़ार तीन सौ तिरसठ लोग जो है घायल हुए थे। यह युद्ध करीब सोलह हज़ार फीट की ऊंचाई पर लड़ा गया, जो विश्व में भारतीय सेना के साहस का परिचय देता है। कारगिल युद्ध को कारगिल संघर्ष के नाम से भी जाना जाता है। और इसका क्या कारण था बात करें तो पाकिस्तानी सेना और कश्मीरी उग्रवादियों ने साल उन्नीस सौ निन्यानवे कारगिल में नियंत्रण रेखा पार कर भारत के नियंत्रण वाले क्षेत्र पर कब्जा करने की कोशिश की। भारत के नियंत्रण वाले क्षेत्र पर कब्जा करने की कोशिश के दौरान दोनों देशों के बीच युद्ध छिड़ गया। यह युद्ध मई से लेकर जुलाई तक चला और भारत में इस युद्ध में छब्बीस जुलाई को जीत हासिल कर ली। उसी दिन से छब्बीस जुलाई के दिन जो है कारगिल शहीदों को पूरे देश में श्रद्धांजलि दी जाती है और इस दिन को कारगिल विजय दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इसी के साथ ही अगला जो आप लोगों का दिया गया है, तीन तलाक विधेयक लोकसभा में पास हो चुका है। लोकसभा में पच्चीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को तीन तलाक विधेयक ध्वनि मत से पारित हुआ है। वोटिंग से पहले ही विधेयक पर मुख्य विपक्षी दल ने सदन में वॉकआउट किया, सदन से वॉकआउट किया और कहा केंद्रीय कानून मंत्री कौन है वर्तमान में? केंद्रीय कानून मंत्री हमारे रविशंकर प्रसाद जी ने कहा है कि मामूली बातों पर आज महिलाओं को तलाक दिया जाता है, ये बहुत ही गलत बात है। विधेयक में एक साथ अचानक तीन तलाक दिए जाने वाले को अपराध करार दिया जाएगा। ओके, इसी के साथ ही इससे संबंधित कोई प्रावधान भी आप लोगों को दिए गए हैं, क्या है मैं बताता हूँ आप लोगों को। इस विधेयक में जो है संज्ञेय अपराध मानने का प्रावधान है, अर्थात पुलिस अधिकारी बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकता है। विधेयक को तीन तलाक अर्थात तलाक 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 विद्युत को रद्द और गैरकानूनी बनाना है। तलाक देने पर तीन साल की सजा का प्रावधान है और नाबालिग बच्चों को पीड़ित महिला अपने पास रख सकती है, मजिस्ट्रेट इसके बारे में तय करेगा। सजा का प्रावधान तभी होगा जब या तो खुद महिला शिकायत करे या कोई सगा संबंधी। ये बहुत ही अच्छे अच्छे इसमें जो संबंधित रखे गए हैं, जिससे क्या है तीन तलाक के मामले में आगे बहुत ही क्लियरिटी आने वाली है। सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है कि सिनेमा हॉल में बाल यौन शोषण से रोकने वाली वीडियो दिखाई जाना चाहिए, जिससे क्या है हमें धुआं बंद और जो स्मोकिंग किल्स की दिखाई जाती हैं और बाल यौन शोषण की भी वीडियो दिखाई जाएंगी उनसे रोकने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में देश भर में सिनेमा हॉल को बाल यौन शोषण और बच्चों के खिलाफ होने वाले अपराधों की रोकथाम वाली वीडियो दिखाने का आदेश दिया है। कोर्ट ने महिला एवं बाल कल्याण मंत्रालय को उपयुक्त वीडियो की जांच सुनिश्चित करने को भी कहा है। कोर्ट के अनुसार टीवी चैनलों को भी रेडियो और वीडियो चाइल्ड हेल्पलाइन के साथ दिखाने को कहा गया है, जिससे क्या है बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। बात करें पॉक्सो कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है जिन जिलों में बाल यौन उत्पीड़न के मामले सौ से ज़्यादा है वहाँ साठ दिनों के भीतर पॉक्सो कोर्ट बनाए जाना चाहिए। विशेष पॉक्सो कोर्ट के गठन जो है खर्चा बहुत पूरी तरह से केंद्र सरकार उठाएगी और ये अदालतें केवल बच्चों के साथ ही यौन शोषण अपराध के मामलों की सुनवाई करेंगे। तो ये हमारे कोर्ट द्वारा उठाई जाने वाली सबसे बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि इस प्रकार से ये सोच तो रहा है। बात करें पॉक्सो कानून की, तो महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा पॉक्सो एक्ट 2012 बच्चों के प्रति यौन उत्पीड़न एवं अन्य अपराधों को रोकने के लिए बनाया गया था। साल 2012 में बनाए गए इस कानून के तहत अलग अलग अपराध के लिए अलग अलग सजा तय की गई है। इस अधिनियम के तहत नाबालिग बच्चों के साथ जो यौन शोषण होता है, छेड़छाड़ के जो मामले होते हैं, उनकी कार्रवाई की जाती है। और इस अधिनियम की यदि बात करें तो बच्चों को गंभीर अपराधों से सुरक्षा प्रदान की जाती है और कानून चाहे लड़का हो या लड़की दोनों को समान रूप से सुरक्षा प्रदान करता है। अधिनियम के तहत अठारह साल से कम उम्र के बच्चों को किसी भी तरह का यौन व्यवहार या छेड़छाड़ इसी के अंतर्गत आता है। इसी के साथ ही आप लोगों का सत्ताईस जुलाई का CURRENT AFFAIRS समाप्त होता है। दोस्तों PDF फाइल आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, डाउनलोड कर लेना है, फ्री ऑफ कॉस्ट, इसका आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। और वीडियो यदि पसंद आता है तो फैला दीजिए अपने स्टडी ग्रुप्स में। और आप लोगों को फिर से बोलना चाहूँगा, आप लोगों के लिए जल्दी से जल्दी एकेडमिक क्लासेस इस चैनल पर उपलब्ध होने वाली हैं। धन्यवाद दोस्तों।